Hello everyone, I am Akash Gaur, welcome back to your Indian Medical lecture, नया topic लेकर रहा हूँ, नया पूरा course लेकर आए हूँ, DMLT, BMLT का पहले भी explain किया, बट इस वीडियो में हम लोग देखेंगे, कि आपको मैं क्या-क्या syllabus explain करने वाला हूँ, पूरा syllabus के बारे हम बात करेंगे, कितना क्या syllabus पढ़ेंगे, paramedical की DMLT, BMLT की जो government exams होती है, उनमें क्या syllabus पूछा जाता है, हम लोग क्या आपको provide करेंगे, कितना syllabus, क्या-क्या वीडियोस आपको provide करेंगे, पूरा और ये syllabus आपकी M's हुई, NHM हुई, group 5 की exam हुई, work 5 की exam हुई, या फिर GMC वगेरा की जितनी भी paramedical की DMLT, BMLT की सरकारी भरती है, निकलती है, हर एक चीज की आपको government exam preparation with affordable price में provide करेंगे, पहले आप समझ लीजिए, पूरा course है, DMLT और BMLT, bachelor medical lab technician, DMLT, PG, DMLT, यही चीज है इसमें भी, आप देखिएगा इसमें सबसे पहली चीज तो ये 2 साल तक ये course रहेगा, आपके पस मैं पूरा syllabus explain करूँग आप इस वीडियो का अच्छे से देख लीजिएगा, दो साल तक ये course रहेगा, सभी subject रहेगा, आप college level से preparation कर रहे हो, आपकी competition, competition तो छोड़ो, competition तो मैं आपको free में provide कर रहा हूँ, extra कोई पैसे नहीं ले रहा हूँ, total course की price चाहे है, आप DMLT खरीदो या BMLT खरीदो, 1500 रू मेरे चैनल पर दूसरा कोई आके नहीं पढ़ाएगा, मैं हर एक lecture में खुद से notes बनाऊँगा, खुद से आपको पढ़ा के, सारी चीजे लाइव क्लासे से रहेगी, उसमें सभी subject की recorded video मिल जाएगी, आपको ठीक है, लेप्टेस के बारे में, दोनो भाषा में, हिंदी में अभी और English में भी हर एक चीज में, पूरा कोर सी दोनो लेंग्वेज में बनाया गया है, लाइव क्लासे शाम 8 बजे से स्टार्ट होती है, हमारी 8 से 9, 9 से 10 जिसमें 9 से 10 वाली जो क्लासे, MCQ पोर्शन की रहती, बाकी theory पोर्शन की चलती है, 2000 से जादा MCQ के हिंदी प्लस English लेंग्वेज में, वो MCQ जो अपताग एक्जाम में पूछे गए, उनके नोट सभी सरकारी परिक्षाओ की तैयारी, सारी PDF form में मिलेगी, हिंदी एंग्लिश भाषा में मिलेगी, नोट साप डाउनलोड कर सकते हो, उसको प्रिंट करवा सकते हो, अपनी Gmail पे शेर कर सकते हो यह सारी चीजे रहेगे, तो किलियर हुआ, दो साल तक का कोर्स रहेगा, आपका चाहे BMLT खरीदो या PMLT खरीदो, दोनों की प्राइस सेम है, 1500 रुपे में आपको मिलेगा, अफोडेबर प्राइस, 2000 प्राइस है, बढ़ हम लोग ओल्रेटी डिसकाउंटेट प्राइस में 1500 में दे रहे और इस प्राइस में मैं आपको चैलेंज करता हूँ, कही कोर्स नहीं मिलेगा, और यह मेरी गैरेंटी है, अगर कोर्स आप जोइन करते हो, एक एक चीजे, एक एक पॉइंट आपके किलिए रहोंगे, और इतनी मैं आपको प्रोमिस कर सकता हूँ, कि आपकी को एक लेक्षर दूसरे बंदे को आपको यह अपर नहीं मिलेगा देखने को ठीके सिंपल बात है एम्स की हुई गुरूप फाइप की हुई एनेचेम की हुई जी एमसी की हुई अधर जितनी भी भरतिया निकलती है सरकारी डीमल्टी बीमल्टी से रिलेटेड हार एक एक्जाम की प्रप्रेशन आपको करने को मिलेगी एमसी की पोर्शन मिलेंगे दस साल के जितने भी पेपर है सारे पढ़ाऊंगा कोलेज लेवल तो होगी सही अगर आप एसा मां सोचना की कोलेज ने पूरी थियोरी है हमेट पेतो माइक्रोबालोजी बायोकेमिस्ट्री सारी यह कोर्स आपको देखने को मिलेगा यहां पिस नीचे ही लिखा हुआ है DMLT और BMLT इनमे आप डेमो क्लासेश भी टली हुए हो खोल के देखना सारे क्लासेश फ्री पको देखने को मिल जाएगी इसमें उपन करोगे तो फ्री क्लासेश इसमें इसके अंदर ही मिल जाएग इसका description में भी link है comment box में भी link है सबसे महतोपॉर्ण बात slayvars में आपको क्या-क्या पढ़ने को मिलेगा और क्या आपकी जितनी भी competitive exam होती है उसमें क्या questions आते हैं कौन से subject से आते हैं क्या-क्या topics से आते हैं सबसे पहला है anatomy and physiology पूरी detail से पढ़ेंगे biochemistry blood bank में पूरी clear clinical pathology पढ़ाएंगे paracytology पढ़ाएंगे chirology पढ़ेंगे जिसमें vital test यह जाते हैं शीरम simulated microbiology पढ़ेंगे histopathology पढ़ेंगे cytopathology पढ़ेंगे cytology पढ़ेंगे यह सारे subject अब देखिए inart video में आपको क्या पढ़ाऊंगा structure and function of sale यह आपकी competitive exam में आते हैं साथ में college level की exam होती है इसमें theory आती है competition में आपको MCQ आते हैं यह दोनों तरे से में तयार करने वाला हूँ theory भी पढ़ाऊंगा और MCQs भी पढ़ाऊंगो ऐसा नहीं के MCQ रटवा दिया नई theory पढ़ा के MCQ पढ़ाऊंगो आपके mind में concept clear रहेंगे जितनी भी lab technician की government exam होती हर एक की preparation यहापे हो जा यह cardiovascular system में है 10 topic आजाते है heart आजाता है veins आजाती है blood vessels आजाती है blood आजाता है circulation आजाता है pumping आजाता है conducting system आजाता है यह सब cardiovascular में है endocrine में पूरी चीज़े गाई जितनी भी ग्रंतिया है सारी चीज़े पढ़ेंगे nervous system पूरा पढ़ेंगे joint and bone जितनी भी हड़ीया और joints के बा आजाता हूंगा structure of eye, ear का structure, nose का structure, skin structure and function तोचा की कारे और सनरशना यह सारे topic आते हैं आपके anatomy and physiology में आप बोलोगे यह यह इतने ही topic इतने सारे है क्योंकि एक topic के अंदर 10 topic involved यहां पे होंगे यह चीज़ भी आप धियान रखना anatomy and physiology में next हम लोग biochemistry में पूरे molecule structure आने की जेव carbohydrate क्या होते है, प्रकार क्या है, function क्या है, metabolism क्या है, एक एक point जहां से MCQ बनेंगे, वो MCQ खीच के लाएंगे, आज तक 10 साल में कार्भो आइडरेट में से कितने MCQ पूछेगा है, वो भी discuss करेंगे, lipid, vasa, protein, enzyme, इन सारे के बारे में बिल्कुल detail से discuss करने वाले है, LFT, liver function test, kidney function test, lipid profile test, cardiac profile test, thyroid profile test, जितने भी vitamin से सारे detail में test, इसका पूरा practical भी हम आपको करके बताएंगे, practical portion भी रहेगा, theory भी रहेगी, MCQ भी रहेगा, इसके अलावा इसमें और भी भर के चीज़े हैं, जैसे carbohydrate में sugar test, insulin test वगेर, यह test के बारे में भी detail से पढ़ेंगे, blood bank के में हम लोग blood group की खोज के बारे में, history के बारे में, discovery के बारे में, methods के बारे में, सब पढ़ेंगे, cross matching में सारी detail से आएगी, कूम्स test क्या होता है, कितने टाइप से होता है, यह भी explain करेंगे, live classes में ही clear हो जाएगा, blood transfusion भी आपको बहुत important है, पूरा blood transfusion, blood transfusion की reactions, इसमें से भी exam में आत हमेटालोजी, हमेटालोजी में आपको क्या पढ़ना है, all blood, about blood के बारे में, पूरी detail से, anticoagulants के बारे में, blood collection के बारे में, hemoglobin के method, RBC count, WBC count, platelet count, blood film standing, इंग्लिश में लिखा है, बाकि हिंदी इंग्लिश दोनों language में, notes रहेंगे, ठीके, इसके अलावा, enemy and leukemia, दोनों च क्या होता है, osmotic fragility test क्या होता है, इसके अलावा भी और भी भर क्या आपको चीज़े हैं, भी detail से, मिलेगी, hematology के बाद हम लोग clinical pathology में, urine पूरी detail से पढ़ेंगे, सारे test पढ़ेंगे, CSF पढ़ेंगे, semen examination पढ़ेंगे, stool पढ़ेंगे, bone marrow पढ़ेंगे, ये सारा Hindi plus English language मे ही रहेगा, सारे चीज़े, physical, clinical, pathology, पूरी cover होगी, इसमें, parasitology में, urine के जितने भी parasit है, blood के जितने भी, 10 तरह के parasit है, blood में, वो सारे details, उनके pathology, clinical, significant, disease, lab test, सब included, इसमें रहेगा, stool, parasite भी, पूरी details हम लोग पढ़ने, वाले, शीरोलोजी में हम लोग, Vidal test, VDRL test, RA factor, Vidal, LIs, RER, different antibody reaction test, और भी agglutination, precipitation, ये सारी चीज़े, जितने भी शीराम से टेस्ट लगते हैं, तो कुछ लिए है, अभी लिखूंगा, तो लाइने भर जाएगी, ये सारे टेस्ट हम लोग इसमें, course में ही आपको cover करेंगे, microbiology में पूरी बैक्टिरिया की morphology, culture isolation, gram positive, जितने भी gram positive है, gram negative, सब के बारे में एक एक morphology, हिंदी इंगलिश भाषा में, बैक्टिरिया की growth nutrition क्या है, antigen antibody की क्या reaction है, immunolog, globalin क्या होती है, immunity क्या होती है, general introduction, virus कितने होते है, virus के प्रकार क्या होते है, transmission क्या होता है, साथ में structure and classification of fungus, जितने भी fungus है, सारी fungus, इन में से जितने भी MCQ बनेंगे, सारे details हम लोग discuss, करेंगे, histology में, different fixative के बारे में बात करेंगे, tissue processing, block making, different staining procedure of manly, hnd staining, pape staining, जितने भी histo में staining होती होती है, decalsification, decalsification agent क्या होता है, section cutting क्या होती है, different instrument of histopathology में, क्या instrument है, microscope क्या होती है, use क्या क्या होते है, ये सारी चीजे हम लोग इसमें discuss करने वाल है, histopathology के अंदर में, ठीके, तो ये पूरा syllabus है, ये तो आपका पूरा आप इतना ध्यान रखो, कि मैं आपको जो syllabus के topic पढ़ाऊंगो, वो ये रहे यहाँ पे, anatomy, physiology, biochemistry, blood bank, hematology, histology, इनके already कुछ recorded video है, और notes भी आप classes में clear होंगे, याद रखिएगा ये application है, इसमें मेरी guarantee है, मैं full guarantee देके बोलता हूँ आपको, कि आप बहुत ही affordable price में, बहुत ज़्यादा वो 50,000 फाली price नहीं है, ये केवल 15,000 रुपे में आपको, मैं इतनी ज़्यादा detail मिलेगी, आपको description में, comment box में link है, आप लोग अभी जोइन कलो, क्योंकि न्यूवर से definitely price शायद बढ़ जाए, मैं भी, बाकी कोशिश करूँगा, कि मैं जितना कम से कम में बच्चों को provide कर सको, उतना करूँगा, कोई sharing का option नहीं है, ये जित ध्यान रखना, आप अपना पढ़ो, download करो, print करो, सारी चीज़ आप कर सकते हो, आपको मैं खड़ा हो के, मैं खुद आपको पढ़ाऊंगो, सारी चीज़े मैं खुद ही किलियर करूँगा, Hindi प्लस, English Language, Thank you for watching guys, जल्दी साप लोग, डिस्क्रिप्चन में, कमेंट बोक्सों में लिंक है, एक बार, फ्री वीडियो, एक बार, चेक कर सकते हो, डली हुई है, किस तरह से मैं बढ़ा रहा हूँ, Thank you for watching guys,